Acceleration due to gravity जिसको हम स्मॉल g से रिप्रेजेंट करते हैं, अर्थ के सरफेस पर उसकी वैल्यू हम 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर मान के चलते हैं। लेकिन अगर हम अर्थ के सरफेस से ऊपर जाएँ, यानी कि कुछ height पर जाएँ, तो क्या वो एक्सेलरेशन ड्यू टू gravity की वैल्यू हाइट्स पर भी 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर ही रहेगी या फिर बढ़ेगी या फिर घटेगी? तो क्या होगा, आज के वीडियो में हम उसी चीज की बात करेंगे। तो जो हमारा आज का टॉपिक है वो है variation of small g with altitude यानी कि height. देखिए, आप यहां इस डायग्राम को अगर ध्यान से देखें तो ये जो गोला आपको नजर आ रहा है, मान लीजिए ये अर्थ है और इस अर्थ का मास है कैपिटल एम और वो कैपिटल एम हम इसके सेंटर पर रखा हुआ मान सकते हैं। हमने पिछले वीडियोस में ये देखा कि अगर अर्थ के सरफेस पर मैं कोई पॉइंट लूं, मान लीजिए मैं पॉइंट ए की बात करता हूं, तो अर्थ के सरफेस पर एक्सेलरेशन ड्यू टू gravity की वैल्यू होती है 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर और उसको हम स्मॉल g से रिप्रेजेंट करते हैं। लेकिन मान लीजिए अगर मैं अर्थ के सरफेस से h height ऊपर एक पॉइंट बी लूं, तो मान लीजिए वहां एक्सेलरेशन ड्यू टू gravity की वैल्यू है g डैश। यानी आप ये कह सकते हैं कि नोटेशन के अकॉर्डिंग हम ये कह रहे हैं कि अगर इस पॉइंट पर एक्सेलरेशन ड्यू टू gravity की वैल्यू g है तो इस पॉइंट पर एक्सेलरेशन ड्यू टू gravity की वैल्यू g डैश है, यानी कि दोनों अलग अलग हैं। हमने मान लिया। अगर ये बराबर हुई तो हम जो मैथमेटिकल एक्सप्रेशन करेंगे उसमें g डैश और g आपस में क्या आ जाएंगे, बराबर आ जाएंगे, और अगर कम ज्यादा हुए तो वो भी हमें पता लग जाएगा। तो एक बार फिर से देखिएगा, at point A acceleration due to gravity की जो वैल्यू है मान लीजिए वो g है और सरफेस ऑफ अर्थ से h height ऊपर जो पॉइंट बी आपने चूज किया है मान लीजिए वहां पर एक्सेलरेशन ड्यू टू gravity की वैल्यू है g डैश। तो सबसे पहले अगर पॉइंट ए की मैं बात करूं तो वहां पर जो एक्सेलरेशन ड्यू टू gravity का फॉर्मूला है वो हम पहले ही डिराइव कर चुके हैं, आप जानते हैं वो होता है G M divide by R square. यहां पर एम क्या है, हमारी अर्थ का मास, और कैपिटल आर क्या है, अर्थ की रेडियस। इसको हमने बोल दिया इक्वेशन नंबर वन।
अब देखिए, जहाँ तक पॉइंट बी की बात है तो वहाँ पर हमने एक्सेलरेशन ड्यू टू gravity की वैल्यू g डैश मानी है, तो g की जगह आ गया g डैश। लेकिन क्योंकि कैपिटल G जो आपका है वो यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट है, यानी कि उसकी वैल्यू तो पूरे यूनिवर्स में सेम रहेगी। इसका मतलब है इस पॉइंट पर भी अगर उसकी वैल्यू कैपिटल G थी तो यहाँ पर भी उसकी वैल्यू क्या रहेगी, कैपिटल G ही रहेगी, पूरे यूनिवर्स में ये चेंज नहीं करेगा। तो इसीलिए कैपिटल G की जगह आ गया कैपिटल G। और एक बात देखिए आप कि हम जहाँ हैं यानी कि इस पॉइंट पर हैं, तो आप ये देखिए अर्थ के सेंटर से लेकर के इस पॉइंट तक का जो डिस्टेंस है आप समझ गए होंगे, वो हो गया R प्लस एच। इसीलिए यहाँ जो आर स्क्वायर था उसकी जगह आ गया है आर प्लस एच का स्क्वायर। देखो आप इस चीज को थोड़ा सा ऐसे सोच सकते हैं कि इस फॉर्मूले में आप ये मान लीजिए, जैसा कि हमने पहले डिराइव किया था, कि यहाँ पर कोई ऑब्जेक्ट जो है वो रखा हुआ है और हम उस ऑब्जेक्ट और अर्थ के सेंटर के बीच का जो डिस्टेंस है वो ले रहे थे आर, इसीलिए आर स्क्वायर आ रहा था। लेकिन जब आप उस ऑब्जेक्ट को एच हाइट ऊपर उठा करके ले जाएँगे तो बेसिकली आप ये मानिए कि आर प्लस एच रेडियस का आपने एक जो है सफियर ड्रॉ कर दिया और उस सफियर के सरफेस पर वो ऑब्जेक्ट रखा हुआ है। तो तब तो आप समझ गए ना कि उस ऑब्जेक्ट और अर्थ के सेंटर के बीच में जो डिस्टेंस होगा वो कितना होगा, आर प्लस एच होगा। तो क्योंकि यहाँ डिस्टेंस का स्क्वायर आता है तो पहले आर का स्क्वायर था, लेकिन जब आपका ऑब्जेक्ट पॉइंट बी पर है तो आर प्लस एच का स्क्वायर यहाँ आ जाएगा। और यहाँ पर भी अर्थ का मास m था और यहाँ पर भी अर्थ का मास क्या रहेगा, m रहेगा। ये बात आपको समझ में आ गई होगी, क्योंकि अगर इस सफियर के अंदर अर्थ का मास m है तो इस सफियर के अंदर यानी कि जो बड़े वाला सफियर है उसके अंदर भी अर्थ का मास कितना रहेगा, कैपिटल M ही रहेगा। जस्ट आप ये ध्यान से देखिए कि फर्क किस चीज का पड़ा है, सिर्फ इस चीज का फर्क पड़ा है कि अगर हमारा ऑब्जेक्ट ए पर था तो उसका अर्थ के सेंटर से डिस्टेंस कैपिटल आर था, और अगर ऑब्जेक्ट हमारा बी पर हो गया तो उसका अर्थ के सेंटर से डिस्टेंस एच प्लस आर या फिर आर प्लस एच हो गया। तो इस पॉइंट पर वैल्यू g थी और इस पॉइंट पर वैल्यू g प्राइम थी, हमने दोनों वैल्यूज निकाल ली, इसको इक्वेशन वन और इसको हमने इक्वेशन नंबर दो बोल दिया। अब देखिएगा जब आप दोनों इक्वेशंस को डिवाइड करेंगे, यानी कि इक्वेशन दो को इक्वेशन एक से डिवाइड करेंगे तो हमें ये मिलेगा और आप ये देख सकते हैं कि ये GM और ये GM cancel हो जाएँगे तो G prime by g हमें मिलेगा R square divide by R plus H के होल स्क्वायर के बराबर। और अगर मैं इस g को यहाँ ला करके मल्टीप्लाई कर दूँ तो मुझे ये इक्वेशन मिल जाएगी, इक्वेशन नंबर थ्री। और यही इक्वेशन हमें ये बताती है कि h height के ऊपर जाने के बाद, यानी कि पॉइंट बी पर जाने के बाद जो एक्सेलरेशन ड्यू टू gravity की वैल्यू आपने g prime बोली थी, वो g prime किसके बराबर होगी? इस इक्वेशन के बराबर होगी। और आप एक चीज ध्यान से देखिए, अगर आप इस g को थोड़ा सा आगे ले आए तो इसके साथ मल्टीप्लीकेशन में क्या बचेगा? R square divide by R plus H का होल स्क्वायर। और आप ये जानते हैं ऊपर आर स्क्वायर है, नीचे आर प्लस एच का होल स्क्वायर है, तो डिनोमिनेटर बड़ा है, इसीलिए ये वाली चीज लेस देन वन होगी और लेस देन वन चीज जब इस g के साथ मल्टीप्लाई होगी तो नेचुरली g prime की वैल्यू g से कैसी आएगी? कम आएगी। यानी कि यहाँ हम ये बोल सकते हैं कि जैसे जैसे आप अर्थ के सरफेस से ऊपर हाइट्स पर जाएँगे, यानी कि जैसे जैसे h increase करेगा, वैसे वैसे एक्सेलरेशन ड्यू टू gravity की वैल्यू डिक्रीज होती जाएगी। इसका मतलब साफ साफ ये है कि हमारा जो सरफेस ऑफ अर्थ है वहाँ पर एक्सेलरेशन ड्यू टू gravity की वैल्यू g होगी और जैसे जैसे हम ऊपर जाएँगे उसकी value acceleration due to gravity की वैल्यू g से कम होती चलेगी, यानी कि डिक्रीज करेगी। तो इसको हमने बोल दिया इक्वेशन नंबर थ्री। ये बात आपको समझ में आ गई होगी। अब देखिए, इसका हम एक स्पेशल केस मैथमेटिकली कंसिडर कर रहे हैं और उसके बाद हम इक्वेशन तीन और इक्वेशन चार के अंदर जो डिफरेंस है उसको समझने की कोशिश करेंगे। देखिए, आप ऐसा कीजिए कि ये जो आपका g prime by g R square by R plus H के होल स्क्वायर के बराबर है, इसको थोड़ा सा मैथमेटिकली देखिए हम किस तरह से टैकल करने जा रहे हैं। मैंने क्या किया, नीचे से आर को बाहर ले लिया, यानी कि कॉमन ले लिया, तो स्क्वायर की वजह से आर स्क्वायर बाहर आ गया और अंदर बच जाएगा one plus H by capital R का स्क्वायर, और ये दोनों आपस में कैंसिल हो गए। और आप देखिए वन बाय ये वाली चीज है, तो ये वाली चीज जब ऊपर जाएगी तो इसकी जो नीचे पावर दो थी, ऊपर जाने के बाद पावर कितनी हो जाएगी, माइनस दो हो जाएगी। तो अब की बार आप ये देखिए जी प्राइम बाय जी किसके बराबर आ गया, one plus H by R की पावर माइनस टू। और यहाँ आप ये देखिए, मैंने आपके लिए यहाँ दो मैथमेटिकल एक्सप्रेशन लिखे हैं और ये दोनों मैथमेटिकल एक्सप्रेशन अप्रोक्सीमेट हैं, यानी ये एक्सप्रेशन करेक्ट नहीं है। इन एक्सप्रेशंस को कुछ टर्म्स काट करके बनाया गया है। मैं थोड़ा सा आपको इस चीज के बारे में एक्सप्लेन करता हूँ। देखिए, मैंने यहाँ पर लिखा है वन प्लस एक्स की पावर जो n है वो वन प्लस एन एक्स के बराबर होती है और वन प्लस एक्स की पावर माइनस एन जो है वो वन माइनस एन एक्स के बराबर होती है। यानी कि ये n बेसिकली यहाँ पर x के साथ और ये माइनस एन बेसिकली यहाँ पर x के साथ क्या हो जाएगा, मल्टीप्लाई हो जाएगा। और ऐसा नहीं है कि ऊपर वाली इक्वेशन में इन दोनों के बाद कोई और तीसरी चौथी टर्म नहीं है, है, लेकिन क्योंकि वो टर्म्स बहुत छोटी होती चलती हैं इसीलिए हमने उनको क्या कर दिया है, नेग्लेक्ट कर दिया है। इसी तरह नीचे वाले एक्सप्रेशंस में भी इस फर्स्ट टर्म, सेकंड टर्म के बाद थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ बहुत सारी टर्म्स होती हैं, लेकिन क्योंकि वो छोटी होती चली जाती हैं, जैसे तीसरी टर्म, चौथी टर्म, पांचवी टर्म, फिर छठी टर्म, वो बहुत छोटी-छोटी होती चली जाती हैं, इसीलिए हम उनको क्या कर देते हैं, नेग्लेक्ट करते हैं। और ऊपर वाले एक्सप्रेशन को भी और नीचे वाले एक्सप्रेशन को भी हम सिर्फ क्या करते हैं, दो टर्म्स तक ही रिस्ट्रिक्ट कर देते हैं। तो इस फॉर्मूले के बेस पर अगर आप यहाँ देखें तो आप इस h बाई are को एक तरह से x मान सकते हैं और इस माइनस दो को आप माइनस एन की तरह ट्रीट कर सकते हैं। तो जब ये माइनस दो h बाई are के साथ मल्टीप्लाई होगा आकर के इस इक्वेशन के अकॉर्डिंग, तो g प्राइम बाय g आपका इसके बराबर आ जाएगा। और आप ये देखिए, जब आप g को यहाँ लाएँगे तो g वन से भी मल्टीप्लाई होगा और ये g two h by R से भी मल्टीप्लाई होगा और कुल मिलाकर के हमें इक्वेशन ये मिल जाएगी और इस इक्वेशन से हमें ये रिजल्ट मिल जाएगा। और आप खुद देखिए, g में से कुछ सबट्रैक्ट होकर के g प्राइम बन रहा है, यानी कि g प्राइम जो है वो लेस है किसके मुकाबले, g के मुकाबले। तो एक बात तो यहाँ बिल्कुल क्लियर है कि small g decreases with increase in altitude और विद इंक्रीज इन height. ये बात आपको समझ में आ गई, यानी कि एक्सेलरेशन ड्यू टू gravity की वैल्यू जितनी सरफेस ऑफ अर्थ पर होती है height पर उतनी नहीं होती। height के साथ साथ वो वैल्यू क्या करती रहती है, डिक्रीज करती रहती है। और मैं यहाँ एक बात और बता दूँ आपको, सरफेस ऑफ अर्थ का मतलब होता है समुद्र का किनारा, यानी कि सी लेवल।
ठीक है ना, हम उस चीज को क्या मानते हैं, सरफेस ऑफ अर्थ मानते हैं। तो यानी समुद्र के किनारे पर जहाँ आप ये मान लीजिए कि पानी और मिट्टी आपस में मिलते हैं, उस चीज को आप सरफेस ऑफ अर्थ बोल सकते हैं। तो वहाँ पर एक्सेलरेशन ड्यू टू gravity की वैल्यू 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर होती है और जैसे जैसे आप उस समुद्र तल से ऊंचाई पर चलते जाएँगे तो g की वैल्यू क्या होती रहेगी, घटती रहेगी। तो कुल मिलाकर के मैंने जैसे ये इक्वेशन 3 निकाल ली थी, तो आप ये देखिए उस इक्वेशन 3 को थोड़ा सा इस तरह मैथमेटिकल प्रोसेस करते करते और आगे इस फॉर्मूले से थोड़ा सा अप्रोक्सीमेशन करते करते हम इस रिजल्ट पर आ गए हैं और इसको हमने बोल दिया है इक्वेशन नंबर 4। अब दोनों में फर्क क्या है, इक्वेशन 3 और इक्वेशन 4, इनको हम कब कब यूज करेंगे, आप ये देखिएगा ध्यान से। इक्वेशन 4 के साथ मैंने ये लिखा है कि इक्वेशन 4 केवल तब यूज की जाएगी जब एच आर के मुकाबले बहुत ही कम हो, और ये इक्वेशन 3 तब यूज की जाएगी जब एच आर के कंपेरेबल हो। अब इन दोनों का मतलब क्या है, हम अगले पेज पर उस मतलब को समझने की कोशिश करते हैं। तो मान लीजिए आपसे कोई ये पूछे कि जब हम उतनी ऊंचाई पर हैं जितनी ऊंचाई बिल्कुल रेडियस ऑफ अर्थ के बराबर है, तो वहाँ पर एक्सेलरेशन ड्यू टू gravity की वैल्यू क्या होगी। यानी कि अगर अर्थ की रेडियस आप 6400 किलोमीटर कहते हैं तो जमीन के सरफेस से आप 6400 किलोमीटर ऊपर हैं, ठीक है ना। यानी कि यहाँ हम बोल सकते हैं कि height is equal to radius of the earth. तो उतनी ऊंचाई पर जो एक्सेलरेशन ड्यू टू gravity है उसकी वैल्यू क्या होगी, तो उसके लिए आपको यूज करनी पड़ेगी इक्वेशन नंबर 3। आप ध्यान से देखिए, मैंने आपसे कहा था कि इक्वेशन नंबर 3 हम तब यूज करेंगे जब आपकी height जो है वो अर्थ की रेडियस के कंपेरेबल हो, यानी कि बहुत ज्यादा छोटी height ना हो, ठीक है। तो आप खुद देखिएगा कि जब मैं आपसे कह रहा हूँ कि एच आर के बराबर है, इसका मतलब है कि जमीन से आपकी height ठीक रेडियस ऑफ अर्थ के बराबर है, यानी कि आप जमीन से 6400 किलोमीटर ऊंचाई पर हैं। तो नेचुरली आप ये देख सकते हैं कि यहाँ पर एच और आर आपस में कंपेरेबल हैं। तो उस केस में क्या होगा, जब आप पीछे वाली इक्वेशन 3 में h की जगह r put करेंगे तो आपके पास ये रिजल्ट आ जाएगा, यानी कि g prime is equal to g by four, यानी कि 6400 किलोमीटर की ऊंचाई पर आपके पास एक्सेलरेशन ड्यू टू gravity की वैल्यू अर्थ के सरफेस के मुकाबले एक चौथाई रह जाएगी। यानी कि अगर मैं सिर्फ अप्रोक्सीमेशन के लिए बोलूं कि अर्थ के सरफेस पर आ, हमारे पास जो एक्सेलरेशन ड्यू टू gravity की वैल्यू है वो 9.8 है, तो 6400 किलोमीटर की ऊंचाई पर आपके पास एक्सेलरेशन ड्यू टू gravity की वैल्यू 9.8 बाय 4 होगी। आप उसको मैथमेटिकली बड़े आराम से कैलकुलेट कर सकते हैं। तो आप देखेंगे कि नेचुरली वो 9.8 से कैसी हो गई है, कम हो गई है। ठीक है, तो इक्वेशन 3 आप याद रखिएगा कि आपको उस वक्त यूज करनी है जिस वक्त अर्थ के सरफेस से ऊंचाई जो है वो आर के कंपेरेबल है, बहुत ज्यादा छोटी नहीं है। अब देखिए, when h is very very small as compared to r, यानी कि जो height अर्थ के सरफेस के ऊपर आपको दी गई है वो अर्थ की रेडियस के मुकाबले बहुत छोटी है, तो तब आप इस इक्वेशन 3 का यूज नहीं करेंगे, तब आपको इक्वेशन 4 को यूज करना पड़ेगा। यानी कि when h is very very small as compared to r, तो आपको इक्वेशन 4 यूज करनी पड़ेगी। और इसका मतलब यह भी है कि आप बेसिकली अर्थ के सरफेस से कुछ ऊंचाई पर तो हैं, लेकिन करीब करीब आप अर्थ के सरफेस के आसपास ही हैं, कोई बहुत ज्यादा ऊंचाई आपकी नहीं है। जैसे कि आप एग्जांपल के तौर पे देखिए, ये क्वेश्चन मैंने यहां पर लिखा है, find value of g at a height of 400 kilometre above the surface of earth. अब वैसे देखा जाए तो अर्थ के सरफेस से 400 किलोमीटर ऊंचाई पर आपको g की वैल्यू बतानी है। अब आप खुद देखिए, 400 किलोमीटर और जो आप जानते हैं कि रेडियस ऑफ अर्थ जो है वो 6400 किलोमीटर होती है, तो 400 किलोमीटर जो है वो 6400 किलोमीटर के कंपैरिजन में क्या है, बहुत ही छोटी है। आप समझ रहे होंगे कहां 400 किलोमीटर और कहां 6400 किलोमीटर। तो because h is very very small as compare to the radius of earth, so we have to use equation number 4। और इक्वेशन नंबर 4 हमें ये बोलती है, तो जब आप रेडियस ऑफ अर्थ की वैल्यू 6400 किलोमीटर रखेंगे और h की वैल्यू आप 400 किलोमीटर रखेंगे तो ये दोनों कैंसिल हो जाएंगे और आप इस जब, अ, इसको सॉल्व करेंगे तो आपके पास आंसर आ जाएगा इतना 8.575 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। तो देखा जाए तो आप ये देखिए, ये वैल्यू तो है अर्थ के सरफेस पर यानी कि 9.8 और ये वैल्यू है चौसठ सौ, सॉरी, अ, 400 किलोमीटर की ऊंचाई पर। तो नेचुरली ये वैल्यू 9.8 से कम ही तो है। और वही हम बोल रहे थे कि जैसे जैसे आप अर्थ के सरफेस से ऊंचा उठेंगे एक्सेलरेशन ड्यू टू gravity की वैल्यू क्या होती रहेगी, डिक्रीज होती रहेगी। लेकिन ये ध्यान से आप देखिएगा कि अगर आपकी एच बहुत ही स्मॉल है as compared to the radius of the earth, तब आप इक्वेशन चार यूज करेंगे, और अगर आपकी एच जो है वो बहुत छोटी नहीं है बल्कि या तो बराबर है या फिर कंपेरेबल है रेडियस ऑफ अर्थ के, तो आप इक्वेशन नंबर तीन जो है वो यूज करके g की वैल्यू उस height पर निकाल पाएँगे। तो कुल मिलाकर के आज के लेक्चर में हमने जो दो इक्वेशंस देखी, इक्वेशन तीन और इक्वेशन चार, दोनों ने ही हमें ये बताया कि with height acceleration due to gravity decreases as compared to its value on the surface of earth.